Hi friends, welcome to Ruby's Crafty Kitchen. Friends, आज मैंने बहुत ही Healthy सा एक नाश्ता बनाया है। मैंने बनाया है moong dal का चीला, स्टफ वाला चीला। और इसे बनाना इतना आसान है कि क्या कहने। और Healthy इसलिए क्योंकि moong dal Healthy और सारे वेजिटेबल Healthy. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने धुली हुई मूंग की दाल को ना तीन घंटे के लिए सोक कर दिया था अच्छे से धो के। ये देखिए तीन घंटे में बहुत ही अच्छे से ये सोक हो गया है। और उसके बाद फिर मैंने इसे दोबारा भी धो लिया है, इसलिए इसका पानी एकदम साफ है। अब हमें इसे बारीक सा पीस के और इसका बैटर तैयार करना है। तो चलिए मैं इसे जार में डाल देती हूँ और इसका पीस के इसका अच्छा सा बैटर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड इसे मैंने जार में डाल दिया है। अब इसे मिलाएंगे थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक, और इसे मिला के और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें इसे पीसना है। इसे हमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है ताकि ये पतला हो जाएगा। ज़्यादा पतला होगा फिर बनाने में मुश्किल आएगी। इस तरीके से गाढ़ा ही हमें इसे पीसना है। तो मैं इसे पीस के एक बर्तन में डाल देती हूँ। अब इसे मिला देंगे थोड़ी सी हल्दी और स्वाद के अनुसार नमक, और इन सबको मिला के हमें अच्छे से फेंट लेना है। और इसे अच्छे से फेंट के फ्रेंड्स इसको रख देंगे हम थोड़ी देर के लिए रेस्ट होने करने के लिए। और जब तक ये रेस्ट करेगा तब तक बनाएंगे चीले के लिए एक अच्छे से Stuffing. उसके लिए पैन में डाला है मैंने एक चम्मच तेल। अब इसमें लगा देंगे जीरे का तड़का और हरी मिर्च। हरी मिर्च, लाल मिर्च जो आप खाते हैं उसका तड़का लगा देंगे। और जब तड़का अच्छे से भुन जाए तब हम मिलाएंगे इसमें बारीक कटी हुई सब्जियां। तो मैंने इसमें डाल दिया है प्याज, गाजर, शिमला मिर्च और टमाटर, जिसे छोटे-छोटे मैंने कट कर लिए हैं। और अब इसे हम तेज आंच पे भून लेंगे क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। इसे हल्का ही भून के इसका क्रंची रखना है क्योंकि चीले वगैरह में सब्जी के क्रंच आता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। बस इसे हल्का सा, ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और इसका पानी सूख जाए। और अब इस पे मिला देंगे स्वाद के अनुसार नमक, धनिया पाउडर और जो मसाला थोड़ा बहुत आप खाते हो वो थोड़ा सा मसाला ऐड कर देंगे चटपटा सा बनाने के लिए। मैं बहुत ही हल्का सा Healthy भी बना रही हूँ तो मैंने ज़्यादा कुछ मसाले इसमें ऐड नहीं किए हैं। और जब ये सब्जियाँ अच्छे से भुन जाए, हल्का सा कच्चापन निकल जाएगा, तब मैं इसमें मिलाऊंगी पनीर, क्योंकि आज पनीर की भी Stuffing करेंगे सब्जी के साथ। तो पनीर को मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है, वो मैं इसमें मिलाऊंगी। ये ले लिया है मैंने एक कटोरी जिसे मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया था। और इसको पनीर को मिलाने के बाद हम बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे, नहीं तो पनीर सॉफ्ट हो जाएगी। बस फाइनल हल्का सा मिला के और बस इसे हम उतार देंगे।
ये देखिए हमारा तैयार हो गया अच्छी सी Stuffing और इसमें ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ते भी मिला देंगे। और चलते हैं अब चीला बनाने के लिए। चीला बनाने के लिए मैंने इस पैन में थोड़ा सा डाल दिया है तेल और तेल को हल्का सा फैला लेंगे, यानी कि हम अपने तवे को चिकना कर लेंगे। और ये एक कलछी लिया है हमने दाल का बैटर और उसको हल्के हाथों से, ज़्यादा दबाएंगे नहीं, हल्के हाथों से एक ही डायरेक्शन में हम इसको गोल गोल घुमाते जाएंगे इस तरीके से। और यहाँ पे फ्लेम मैंने मीडियम रख कर रखा है, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करेंगे, नहीं तो बहुत जल्दी ये नीचे से कलर ले लेगा। ये देखिए कितनी आसानी से ये चारों तरफ फैल के और शेप ले लिया है। अब इसमें थोड़ा सा हम ऊपर से साइड साइड से भी Oil डाल देंगे और जब ये ऊपर से साइड साइड से हल्का हल्का सा पक जाएगा तब हम इसके ऊपर डालेंगे Stuffing. ये देखिए साइड साइड से इस कलर चेंज होने लगा, एकदम क्लीन हो गया है। तब हम इसमें डालेंगे साइड से जो हमने सब्जियों की और पनीर की Stuffing तैयार की है वो रख देंगे। मैं इसे एक साइड से पलटने में आसानी रहती है तो Stuffing को एक साइड से हम रखेंगे और दूसरी साइड से पलट देंगे। चाहे तो हम बीच में भी रख के दोनों साइड से पलट सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है तो हम इसे एक साइड वाला ही, मैं इसे एक साइड से सारा मिक्सचर रख देती हूँ और ये बड़ी आसानी से ये तवे को छोड़ देता है। और इस तरीके से उठा के हम और इस मिक्सचर के ऊपर पलट देंगे। ये इस तरीके से देखिए कितनी आसानी से ये निकल जाता है। ये देखिए कितनी जल्दी और फर्स्ट क्लास सा ये बन के रेडी है। ये देखिए मैं पास से दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, चलिए एक और बना के दिखाती हूँ। इस तरीके से बैटर डालेंगे और दो सेकंड में वो चिपक जाता है। उसके बाद हम कलछी को घुमाते हैं तो ये बिल्कुल आसानी से ये फैल जाता है। इस तरीके से गोल गोल एक ही डायरेक्शन में फ्रेंड्स घुमाते जाएंगे हल्के हाथों से। ये देखिए इस तरीके से घुमाते जाएंगे बस, और तुरंत ही ये पकने लगता है। और जब हल्का सा ऊपर से एकदम हल्का पक जाए तो फिर मिक्सचर को एक साइड में रख के और दूसरी साइड से पलट के और इसको कवर कर देंगे। ये देखिए और कितना सुंदर सा, शायद आपको दिख नहीं रहा है, मैं इसको फिर आपको पास से दिखाती हूँ कि कितना अच्छा नीचे कलर आया है इसका। ये बहुत अच्छे से पक के रेडी हो गया है। ये देखिए ये देखिए अब आपको दिख रहा होगा, ये देखिए कितना सुंदर सा गुलाबी गुलाबी सा कलर आया, बहुत अच्छे से पक के रेडी हो गया है। अब आपको प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए सॉस और ग्रीन चटनी के साथ फर्स्ट क्लास सा हमारा हेल्दी सा चीला बन के तैयार है। अगर रेसिपी पसंद आई होगी तो मेरे वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए ओके फ्रेंड्स, बाय।